नमस्ते, कैसे आप सब? I really hope कि आप बहुत अच्छे होंगे जैसे कि बाकी करियर्स में जो है अपना-पना एक स्ट्रागल एक आप्स्टिकल्स, एक चैलेंजिस होता है जैसे ही योगा करियर में भी अपने-पने स्ट्रागल्स अपने-पने उब्स्टिकल्स और चैलेंजिस जो है वो होते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि एक योगा करियर में क्या-क्या चैलेंजिस आपके लिए हो सकते हैं और उनको हम कैसे इजी एफिशेंटली नेविगेट करें ताकि अगर आप एक गिनर हो अगर आप और एक योगा टीचर हो या फिर आप बनना चाहते हो तो आप एक बैलेंस्ट स्टेट ओफ माइन्ड से आए सब को जानकर आए और आगे अपना जो है कदम बढ़ा है तो चलिए आईए शुरू करते हैं एक योगा टीचर को आता है वो है फिनांशल इंस्टेबिलिटी यह वन आप दे बिग़िस्ट चैलेंजिस है जो हर योगा टीचर जो है फेस करता ही है क्यों फेस करता है? बिकाज योगा टीचर हम प्राइमरिली डिपेंडेंट होते हैं अपने योगा क्लासस पे फॉर आउर इंकम इसका सल्यूशन मैंने इस वाले वीडियो पे दिया है आप इसको डिटेल में जब देखेंगे एकदम एंग तक तो बहुत ही अच्छे से आपको पता चलेगा फिर भी मैं इस वीडियो में थोड़ा सजिस्ट आपको बताती हो इसका सल्यूशन है अपने इंकम सोर्स को डाइवर्सिफाई करना ये अच्छली हर करियर में ही एपलीकिबल होता है योगा टीजिंग में योगा करियर में भी आप अपने इंकम सोर्स को डाइवर्सिफाई कर सकते है सिर्फ क्लासेज लेना ये one of the income streams, one of the income sources है योगा टीचर्स के लिए मैं आपको रिकुस्ट करूंगी कि आप ये वाला वीडियो जरूर देखे इसमें मैंने detail में actually बताया है और काफी लंबा वीडियो है इसलिए आपको अच्छे से वो समझना पड़ेगा अपने आपके उपर वो जो है apply करना पड़ेगा ताकि ये जो financial instability है yoga teachers जो face करते हैं उससे जो है आपको गुजरना ना परे second challenge है वो है physical and mental fatigue जब हम new new yoga teacher बनते हैं तो हमारे मन में ये रहता ही है कि जितने classes लेना है वो मैं हम ले ले जितने ले सकते है उतना ले ले और हमको लगता है यही तो hard work है इसी से ही तो हम जो है successful होंगे इस career में जो कि बहुत गलत है मैं इसमें किसी को दोश ने दूँगी क्यो तो इससे क्या होता है जब आप दिन में बहुत सरे classes लेते हैं first thing आपका body जो है वो give up करने लगता है और body give up करने लगता है तो आपका mind भी actually उस चीज में focus होके नहीं रह पाता जब आप 2-3 classes या 4-5 classes a day लेते हैं तो आपका classes का quality बहुत ज़ादा increase होता है और yoga teaching में actually quality जाद matter करता है आपके quantity से जितना अच्छा quality classes लेंगे उतने ही आपके जो है clientele बढ़ते हैं तो इसका solution क्या है इसका solution यही है कि आप जो है एक अपने लिए routine fix करें कि मेरे को इतने classes के से जादा नहीं लेना है ठीक है तो यह first solution है second है कि अपना self practice जो है आप बढ़करार रखें ऐस यह जो balance maintain करके जो teachers आगे बढ़ते रहते हैं वही actually successful होते हैं और third है set boundaries आपको बहुत ऐसे clients मिलेंगे जो आपको बहुत convince करने की कोशिश करेंगे कि आप कम price में हमारा यह ले लीजिए आप इस दिन भी class ले लीजिए आप please हमारा class ले लीजिए यह मेरे साथ आज भी होता ह है लेकिन आपको नो बोलना actually आना चाहिए तो जब भी आप clients को नो बोलते हैं तो वह आपके लिए आगे जो है वह काम करता है मैं को यह मैं यह क्यों बोल रही हूँ विकस आपको लगेगा कि किसी client को नो बोल दे तो वह तो कही और चले जाएंगे ऐसा नहीं होता अगर व quantity उसमें जादा आप जो है students के ले सकते हैं and at the end आपका जो है income जो है वो हाई रह सकता है अगर आप personal one-on-one classes लेते हैं तो आप चार या पाच classes one day में ले सकते हैं लेकिन वह की मतलब वो personal classes थोड़े से जो है interesting कम होता है में को यासा लगता है तो आप अपने लिए डिसाइड करें and आगे बरें third is managing expectation and maintaining authenticity yoga in today's commercial world may push you towards making compromises like focusing more on physical aspects rather than holistic practices there might also be pressure to meet unrealistic student expectations or social media standards तो ये इस चीज़ से बच्टे के लिए आप क्या कर सकते हैं first try to stay true to yourself आप बस ये सोचते रहना कि आपने yoga journey जो अपना start किया था वो किस लिए start किया था तो आपको इसमें answer मिल जाएगा देखे carried away होना किसी भी trend के साथ ये बहुत ही normal है हम humans है ये जो है behavior हमारे अंदर बहुत जो है देखने को मिलता है and जब हम social media में देखते हैं कि उसने बस ये post किया है like yoga for weight loss लेकिन इसके इतने views है इतने shares है इतने likes है इतने comments लोग करते हैं प्रेस करते हैं तो क्यों ना मैं भ करता है तो लिक आप carried away हो गया ना दूसरे का जो है वो जो है materialistic success देखके तो वो आपको नहीं होना है इसलिए बार बार आपको अपने आपको जो है आजी सवाल करते रहना है कि मैंने yoga क्यों स्टार्ट किया था मैंने क्यों स्टार्ट किया था तो इसका जो physical aspect है जो materialistic जो commercial aspect भी चल रहा है उसमें आपको जो है carried away होते वे नहीं देखेंगे second है अपने students को अपने clients को आपको educate करना है देखिए हमारे जो students है हमारे जो clients है वो भी social media में देखके कहीं से कुछ सुन के वो जो है हमारे पास अपने expectations लेके आते हैं और हम उनको लगता है कि as a yoga teacher यह हमारे expectation को जो है उनको fulfill करना ही है जो कि बहुत ही गलत है एक example के साथ समझते इसको suppose कोई आपके पास client आया उसने आपको बोला कि एक महिने में में मेंको 7 kgs weight shred करना है आप कर दोगे ना आपकर पाऊगे ना यह हो जायागा ना यह इनके questions रहते हैं मैंने बहुत सारी yoga teachers को देखा ह कि लोग बोलते yes yes क्यों नहीं होगा हम यह करेंगे वह करेंगे यह वह करते रहते तो यह जो गलत expectations जो है हम का बोजा जो अपने अंदर हम लेते हैं पहली बात तो यह गलत है कि एक महिने में आप इतना weight lose करना यह आप नहीं कर सकते और second thing अगर आप किसी को ऐसा दिलासा द भी उतने हाई होती रहेंगे ठीक है यह एक केस है second case है जैसे मैं अपने आपको अगर देखती हूं कि मैं मेरे पास ऐसे हजारों कॉल्स आते हैं योगा क्लास के लिए कि weight loss हो जाएगा ना जैसे हमारे यहां दुरुगा पूजा मनाया जाता है दुरुगा पूजा के पहले कि everybody joins gyms and yoga studios join करते हैं just to look good during the durga puja उस तेम पे यही जो है first question रहता है इतना weight lose हो जाएगा मेरा और हमारा answer जो हमेशा रहता है no we don't guarantee this वो आपके उपर है आपके body के उपर है हर किसी का body type different है हो सकते है आपके body में जो है water hold करके बैठा हो तो आपको weight भी कम होगा inches भी कम होंगे with movement लेकिन suppose अप genetic है आपका weight and और भी बहुत सरे factors है जिसके वज़े से आपका weight gain है यह guarantee हम कैसे ले सकते कि आपका weight कम करके ही देंगे तो इसका answer हम no बोलते हैं बहुत सरे clients चली भी जाते हैं दूसरे studios में लेकिन मैंने अपने आपको जो है यह head bound कर दिया कि मैं लोगों को ग है वह हम holistic जो है wellness की तरफ ला सके ना कि just physical aspect of yoga को जो है promote कर सके फोर्थ है market yourself effectively just being a great yoga teacher doesn't work आपको जो है अपने आपको effectively market करना भी आना चाहिए मैंने लास्ट इन दोनों वीडियो में इसका detail answer दिया है मैं इसको यहां पे जो है discuss नहीं करूंगी because बहुत ही लंबा वीडियो बन जरूर देखें आपका यह जो question है query है कि अपने आपको कैसे market कर effectively ताकि जो है वो सही निशाने पर लगे आपका marketing जो है style या फिर strategy तो यह दोनों वीडियो जो है आप जरूर देखें फिव जो में को लगता है सबसे बरा चालेंज आता है कि अपने clients को जो है रिटें करके र consistency of us हम अगर एक class ले रहे हैं 6-7 a.m. जाहे उस class में एक ही बंदा क्यू ना हो दो ही बंदे क्यू ना हो हम वो class लेते ही रहेंगे अप मानेंगे नहीं जब मैंने yoga studio स्टूडियो स्टार्ट किया था तो पहले के दो हफते तक मैं कोई भी client थाई नहीं पहली बात तो मैं जस जाती थी studio में I used to sit there मैं अपना practice करते थी and then I used to come back and पूरे दिन मैं वो studio में बैथी रहे थी तो यह जो करते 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 एक्षिली फॉर्स्ट्लाइंट हमारा आया आफ्टर टू वीक्स वही क्लाइंट वह अकेला बंदा था और उनको मैं रिक कर राया तो उन्होंने एक हफता किया फिर सेकिंड हफते से वो अपने दोस्तों को लेकिया है जने ऐसे कर करके word of mouth होते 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 जहीं बहुत सारे जो है एक बैच बन गया था एक्षिली आइंग 12 पीपल थे फॉर्स बैच में वह एक बैच बन गया था फिर सेकिंड जो हमने क्योंकि उस बैच में बहुत सारे लोग आ रहे थे तो उन्होंने रिक्विस्ट के कि आप एक और बैच करो तो पास बज़े से पिर क्लास लेना चाहिए तो मार्केट आसल्स हम सोशल मीडिया में एजुकेट कर सकते हैं लोगों को हम सोशल मीडिया में अपने स्किल्स को अपने नॉलेच को जो है शोकेस कर सकते हैं अपने योगा स्टाइल को एक्षिली शोकेस कर सकते हैं और वहां से जो है बहुत बढ़ा क्लाइंट आपको जो है मिलने के chances रहते हैं आप कोई भी career बनाईए किसी भी career में successful होने के लिए actually self growth बहुत जादा important होता है consistency बहुत जादा important होता है and persistence and resilience बहुत जादा important होता है में को जो लगता है same ये इस yoga career में भी actually valid है ये जो challenges है ये बहुत जादा रोटिंग लग सकता है लेकिन को overcome किया जा सकता है आपका journey as a yoga teacher सिफ yoga teach करना नहीं है में को लगता है कि हमारा journey जो है वो हमारा खुद का self improvement self growth का भी journey है and इसे को actually हम primary अगर मतलब हमारा जो है goal रखकर अगर हम आगे बढ़ते हैं तो चीज़े अपने आप actually होती ही रहती है अगर इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ value मिले तो इस वीडियो को like and share जरूर करें और हमारे चैनल को subscribe करें हम अपने चैनल पर ऐसे ही करें योगा related topics पर बात करते हैं मैं योगा philosophy और आयरवेदा का knowledge भी आपको प्रवाइड करती हूं साथे साथ मेरा जो nine years का experience है उसको भी जो है मैं बताती हो अगर आप एक योगा टीचर है और अपने लिए योगा फ्लोज आपको जो है सीखना है अपने लिए एक ऐसा चैनल ढून रहे है तो आप मेरी इस्टर निशिता का चैनल जो है subscribe कर सकते हैं और second thing अगर आपको इस topic पे की एक योगा class properly कैसे लेना है अपने आपको कैसे establish करना है as yoga teachers ये सब अगर आपको guidance चाहिए इसी के साथ अगर आपको एक 200 hours TTC का syllabus भी complete करना है plus YCB level 2 का coaching भी अगर आपको लेना है तो आप हमारा online TTC join कर सकते हैं हम affiliated है under the Indian Yoga Association हमारे TTC में enroll या register करने के लिए आप इस number पे call कर सकते हैं चले मिलते हैं next video में तब तक के लिए धन्यवाद कर सकते हैं